तो हेलो दोस्तो कैसे हैं आप सब मैं हूँ जाते नौराज मैं आपको बता हूँगा कि रेलवे में ओएची पोल्स पर बने सिग्मा साइन का क्या मतलब होता है तो दोस्तो इस सिग्मा साइन की शुरुआत उन छेतरों से थी जहां पर बहुत ज़्यादा फॉक पाया जाता था यूगि उन छेतरों में लोको पाइलेट को सिग्नल्स दिखने में बहुत परिशानी हुआ करती थी और इसी परिशानी से बचने के लिए रेलवेज ने कोईची पोल्स पर सिग्मा साइन को लगाना शुरू किया जो की रेट्रो रिफ्लेक्टिट टाइप डीप यलो टेक्नलोजी पर बेज है यानि जब इस पर लाइट पड़ती है तो ये दूर से ही चमकने लगते है और ये आगे आने वाले स्टॉप सिग्नल से एक किलोमेटर पहले लगाय जाते है जो की ड्राइवर को चैतामनी दे देते हैं कि आगे स्टॉप सिग्नल है जैसे कि ड्राइवर अपनी स्पीड हल्की कर लेते है इस तरह से ये सिग्मा सिग्नल ड्रेलवे की सेफटी में बहुत सा यह उग करता है और इस से लोको पालेट्स को भी ज्यादा परिशानी नहीं होती है तो दोस्तों उम्हीद है आपको आज की जानकारी पसंद आई होगी और अगर आपको वीडियो पसंद आई तो आप वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को जरूर से प्रेस कर दीजिएगा तब तक के लिए गुडबाई और मिलते हैं आप इस नए वीडियो में